अपने पास है एक Universal PCB है, इसके ऊपर लिखा हुआ है universal AC control system for PG motor. मतलब पीजी वाली जो मोटर होती है, जो फीडबैक वाली मोटर, जैसे कि ये मोटर देख सकते हो, इसके अंदर दो कनेक्टर दिए हुए हैं, राइट। एक कनेक्टर है अपना common ring starting normal AC power supply का, और दूसरा कनेक्टर है फीडबैक का, राइट। ये फीडबैक के कनेक्टर वाली अगर मोटर है आपके पास तो आप नॉर्मल PCB या डीसी मोटर वाला Universal PCB नहीं डाल सकते, उसके लिए आपको लगेगा ये पीजी मोटर वाला PCB, बराबर। तो ये पीजी मोटर वाले PCB के अंदर क्या क्या चीज़ें आती है मैं आपको दिखा देता हूँ, राइट। और इसके अंदर आप देखोगे तो नॉर्मली बाकी PCB के अंदर जैसे चीज़ें आती है उसी तरीके से सारी चीज़ें इसके अंदर भी होती है। इसमें देखो एक मेन PCB बोर्ड आता है, दो कनेक्ट, दो सेंसर आते हैं, एक रूम टेम्परेचर सेंसर और एक कॉइल सेंसर, ऐसे दो सेंसर आते हैं। एक डिस्प्ले आ रहा है, इधर डिस्प्ले लगा दिया है, इधर एक रिमोट आता है और उसके बाद एक ट्रांसफार्मर है और एक ऐसा कनेक्टर का पाउच भी आता है। पीजी मोटर बिठाने के लिए इधर देखोगे तो आप इधर मोटर का मेन कनेक्टर दिया हुआ है और पीजी मोटर के लिए इसलिए यहाँ पे इसके लिए जगह दी हुई है, राइट। इस तरीके से इसका कंस्ट्रक्शन है। अगर आप इस टाइप का PCB डीसी मोटर वाले एसी में या नॉन डीसी मोटर वाले या नॉर्मल बिना फीडबैक वाले एसी मोटर के जगह पे नहीं बिठा सकते, इसके लिए फीडबैक वाले एसी मोटर के जगह पे आपको बिठाना पड़ेगा। अगर आपको इस टाइप का PCB बाय करना है तो इसके डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, उसके ऊपर क्लिक करके आप बाय कर सकते हो, राइट। और आपको इसको किस तरीके से फिक्स करना है, फीडबैक को किस तरीके से सेट करना है, उसके लिए मैंने बहुत सारे वीडियो अपने चैनल के ऊपर डाली है, वो भी आप एक बार देख के जान सकते हो कि Universal PCB किस तरीके से अपन फिक्स कर सकते हैं एसी के अंदर।